हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा DMXpress wedding album के बारे में। ये हमारा डीएमXpress wedding album है। यहाँ पे हमने कुछ डिज़ाइन और कटआउट अपने रख लिया ऑलरेडी। ये देखिए, ये इनको हमने कटआउट बना के रख लिया है। ये इसकी ओरिजिनल फ़ोटो है, ये वाली। इसका कट हमने लेसो टूल के थ्रू काटा और इसको ऐसे बना लिया है। इसके बाद एक फ़ोटो हमने ये ले लिया है जो पीएनजी में है। Then एक फ़ोटो हमने ये ले लिया है। उसके बाद एक फ़ोटो कपल का कटआउट है और एक बॉय का कटआउट है और एक ये है। यहाँ पे हमारा प्रोजेक्ट जो होता है ऑलरेडी बना हुआ है, ये वाला। अब प्रोजेक्ट सेव करने का मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि यहाँ पे जब आप जाते हैं इस पॉइंट पे प्रेफरेंस में, तो यहाँ पे जाने के बाद आपको प्रोजेक्ट का पाथ देना होता है। ये हमारा प्रोजेक्ट ऑलरेडी इसमें एफ ड्राइव में सेव है, Wedding Album के नाम से, ये वाला विकास मैरिज। ठीक है, इसको हम कैंसिल कर देते हैं, इसको भी कैंसिल कर देते हैं। Then उसके बाद हमने क्या करना है, यहाँ पे लड़की का नाम लिखना है, बॉय का विकास। उससे आगे हम जाते हैं, यहाँ पे यहाँ पे हम कर देते हैं कामनी। उसके बाद डेट आपको लिखनी है पंद्रह बारह दो हज़ार बारह। Then venue आपको क्या लिखना है, विथ्स या वेड्स आप लिख सकते हैं, वेड्स। और इवेंट जो भी आपने सगाई वगैरह या शादी वगैरह लिखना होता है, यहाँ पे हमने कर दिया है। अब इसको हम क्या करते हैं, यहाँ से जाके इसको हम आगे नेक्स्ट से रन कर देते हैं। ये नेक्स्ट नेक्स्ट से रन करने के बाद आप देखते हैं आपके पास में तीन ऑप्शन आते हैं। एक रेडी का आता है, एक ऑटो का आता है और एक मैनुअल का आता है। रेडी वो होता है जो कि ऑलरेडी आपके प्रोजेक्ट बने हुए हैं, ये हमारा रेडी का है। ऑटो वो होता है जो आपके प्रोजेक्ट ऑलरेडी है। क्रिएशन your DM project आप अपने आप से मैनुअल बनाना चाहते हैं तो हम रेडी पे क्लिक कर देते हैं। अभी ये देखिए, जब आप रेडी पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने ये सारे ऑप्शन निकल के आ जाते हैं। ये रेडी प्रोजेक्ट हैं आपके। और यहाँ से अगर आप प्रोजेक्ट ऐड करना चाहते हैं, और ये देखिए हमारे पास में इतने सारे वॉल्यूम हैं यहाँ पे।
ये ये ऑलरेडी आप इनको ऐड भी कर सकते हैं किसी भी उसमें। ये हमने इस तरह सेटिंग की हुई है कि ये ऑटोमेटिक आपके प्रोजेक्ट में ऐड हो जाएंगे। ये देखिए, ये बहुत सारे हैं आपके जो एक एक वॉल्यूम बना के हमने रखा हुआ है। आप हमारी साइट से इनको फ्री डाउनलोड कर सकते हैं लाइफ टाइम। ये वेडिंग वहाँ से रार फाइल आपको मिलेगी। रार फाइल को आपने राइट क्लिक करके एक्सट्रैक्ट करना है और वो अपने आप इस वॉल्यूम में ऐड हो जाएगा। तो यहाँ से आप किसी भी वॉल्यूम को वहाँ से पे जाके ऐड कर सकते हैं। जैसे कि इसके अंदर दो डिज़ाइन है, इस टाइप के और इस टाइप के। हर एक के अंदर हमारे डिज़ाइनर जो है वो बैठे हुए हैं और जो है ना वो डिज़ाइन करते रहते हैं और इसमें अपनी एक साइड है उस पर लोड करते रहते हैं। ये देखिए, तो इस तरह तो यहाँ से जाके आप उन चीज़ों को, वॉल्यूम को ऐड कर सकते हैं इस पॉइंट पे जाके। अब ये हमारे रेडीमेड प्रोजेक्ट आ गए आपके, जो कि ऑलरेडी ऑटो में है। यहाँ से आप किसी पे भी एक पे सिलेक्ट कीजिए। ये देखिए, ये मैंने इस पे सिलेक्ट कर लिया है। एक प्रोजेक्ट में आपका ये ले लेता हूँ। अब क्या देखते हैं आप कि राइट साइड में आपके यहाँ पे एक एक प्रोजेक्ट यहाँ पे ये बन के आ गया है आपका, जो जो भी आपने सिलेक्ट किया हुआ है। अब इसमें ये दिखा क्या रहा है, ये देखिए, इस पे भी हम क्लिक कर लेते हैं। ये तीन आपने प्रोजेक्ट सेव कर लिए हैं। जो जो डिज़ाइन आपने सिलेक्ट किए हुए हैं, ये वाले, ये ये वाले, वो उनका लेआउट आपको दिखा रहा है कि सीडी के डिज़ाइन में ये लगने के बाद ऐसा बनेगा। ये देखिए, ये देखिए। अब आप किसी को भी अगर रिमूव करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक कीजिए और सिंपली आपके पास में है रिमूव का ऑप्शन, यहाँ पे जाके इसको आप रिमूव कर दीजिए। रिमूव सिलेक्टेड, रिमूव ऑल भी आप कर सकते हैं। रिमूव सिलेक्टेड हम कर लेते हैं तो देखिए वो आपका प्रोजेक्ट अपने आप रिमूव हो गया है। ये पेज आ गया आपके पास में। तो फ्रेंड्स, ये सारे प्रोजेक्ट आपके ऑटो में हमारे पास में रखे हुए हैं। तो आगे मैं आपको बताऊंगा इसमें कैसे प्रोजेक्ट का हम यूज करते हैं। Please keep watching my tutorial on the YouTube channel.